युवाओं के लिए वैक्सीन का एक भी सेंटर शुरू नहीं हुआ कई राज्यों के कई जिलों में और जहां शुरू भी हुए वहां बंद करने पड़ रहे हैं क्योंकि वैक्सीन एवलेबल नहीं है वैक्सीन कहा गई मैं कई बार कहा चुकाओं कि इसके लिए पूरी तरह स केंद्र सरकार जिम्मेदार है आज अगर देश कोरणा की मार्ज हिलने के लिए मजबूर है तो इसलिए क्योंकि केंद्र सरकार वैक्सीन का ठीक से मैनेजमेंट करने में पूरी तरह से फेल हुई है केंद्र सरकार की जिम्मेदारी थी कि वो पूरी देश के लिए वैक्सीन उपलब कर आए हमने युवाओं के लिए के सरकार से वेक्सीन वागी तो सेंटर ने कहा वह आपको केवल चार लाख मिलेगी आप ग्लोबल टेंडर करके ले लीजिए हमने मौडरना फाइजर जॉंसन जॉंसन इन समाम कंपनियों से संपर्क तो मौडरना और फाइजर ने अब तक हमें बता दिया है की वो केवल केंद सरकार से बात कर रही है वो किसी भी राजसरकार को सीधे प्रकॉर्मेंट नहीं दे रही है तो केंद सरकार से कहो कि भाई देशी कंपनियों से वेक्सीन लेने दो तो केंदी सरकार कहती है केवल 4 लाख मिलेगी वैसे कहती है राजी सरकार है खरीद ले लेकिन राजी सरकार जब कंपनियों से मांगती है तो केंदी सरकार बीच में आ जाती है और कहती है केवल 4 लाख मिलेंगे विदेशी कंपनियों की वेक्सीन जो इंट केंद सरकार से बोलो इनको मंगा लो तो केंद सरकार मंजूरी तो नहीं देती उनको कहते हैं आप सीधे खरीद लो राजसरकार सीधे खरीद ले राजसरकारें सीधे खरीदने के लिए कंपनियों से बात करती है तो कहते हैं कि वो कंपनियां बताती है जी केंद सरकार हमसे बा मैं कुछ अंतराश्ट्रिय इस्थिती भी आपके सामने रखना चाहता हूँ अमेरिका में दिसंबर दो हजार बीस में यानि कि पिछले साल फाइजर, मॉडरना और जॉंसन इन जॉंसन इन तीनों को मनजूरी दी गई थी उन्होंने पिछले साल दिसंबर में इन तीनों वैक्सिन्स को अपने यहां इस्तेमाल की मनजूरी दे दी थी भारत सरकार ने ना अभी फाइजर को मनजूरी दी है ना मॉडरना को मनजूरी दी है ना जॉंसन इन जॉंसन को मनजूरी दी है सारी दुनिया की सरकारे इन वैक्स को ना सिर्फ मंझूरी दे चुकी है बलकि अपने हैं अपनी लोगों के लिए खरीद चुकी है और हम मंझूरी तक नहीं दे रहे हैं है ऐसी क्या मजबुरी है कि हम केवल और केवल देश में बनी दो कमपनियों की वैक्सीन के सहरे निर्भर हैं और वो भी आप उनको निर्यात किये जा रहे हो आप उनको एक्सपोर्ट किये जा रहे हो वो देश में उपलब्द नहीं है और जब राजे सरकार अंतर राश्टी ये बाजार में जाती है तो वहां से पता चलता है कि देश में तो भी वैक्सिन्स को मनजूरी न कि अगस्त में में मुझूरी दे शिक्षादy दोजार बीस में हमने इस पुतनिक को मंजूरी के देने से बना करद्ich दिया था और अपरियल दोजार इकिसें जाकर हमने मनुझूरी दी हमके विल मननुगा हम केवल पिछले महीने जाके मंजूरी दे पाए हैं अगस्त में अगस्त पिछले साल अगस्त में हो गया था यह बिर्टेंड ने दिसंबर में फाइजर को मंजूरी दी हम तब भी सो रहे थे और अब भी सो रहे हैं फाइजर को बिर्टेंड ने फाइजर अमेरिका में बनी हैं लेकिन बिर्टेंड ने उनको दिसंबर में अपने हैं बेचनी की मंजूरी दे दे थी और अब तक 85 देश अपने देश के लोगों के लिए फाइजर को मंजूरी दे चुके हैं उसको खरीदना शुरू कर चुके ह और अभी तक हमने मंजूरी नहीं दिया इंडिया में मॉडर्ना को 46 देश मंजूरी दे चुके हैं हमने अभी अपने देश में मॉडर्ना को मंजूरी नहीं दिये जॉंसन और जॉंसन को 41 देश मंजूरी दे चुके हैं हमने अभी अपने देश में बेचने को मंजूरी नहीं यह क्यों चल रहा है कि एक तरफ आप कहते हो ग्लोबल से अंतरष्ट्य वेक्सीन, करदे राज्य जाकर जॉ-स इन अभी तो राज्य सर्कारों को भारत जुब वैक्सीन खरिदी यूजनके लिए आप कहते हैं टेंडर कर लो उनको भारत सरकार मनजूरी तो दे अभी तक मनजूरी भी नहीं दी गई है दुनिया की सारी सरकारों ने दुनिया भर में वैक्सीन के इंटरनेशनल प्रड़क्शन पर निज़र रखी और जैसे जैसे वैक्सीन बनाने का काम वैक्सीन की ट्राइल्स आगे बढ़े वैसे वैसे वहां के कई देशों की केंदर सरकारों ने एडवांस में प्रिक्यॉर्मेंट ओडर कर दिये वैक्सीन बनना शुरू हो उससे पहले वहां प्रिक्यॉर्मेंट ओडर कर दिये गए थे नवंबर दो हजार बीस तक पिछले साल लगबख सात महीने पहले अमेरिका और यूरूपिय यूनियन ने मिलके सतर करोड वैक्सीन खरीद ली थी उस ओर्डर के तहर अमेरिका ने जब वैक्सीन का ट्रायल चलना था उसी स्टेज पे खरीदना शुरू कर दिया था और आज के पास में उसकी पूरी आबादी के लिए एक एक वेक्ति के लिए उन्होंने अपने हाँ वैक्सीन खरीद के रख लिए बिर्टेन ने जनवरी से वैक्सीनेशन के प्रोगाम शुरू किया था और जनवरी में 75 परसेंट आबादी के लिए उन्होंने अपने हाँ वैक्सीन खरीद के रख ली थी नवंबर दोजार बीस में प्रधान वंतरी नेजंद मोदी जी ने सीरम इंस्टिटूट का दोरा किया था उसके बाद से आज तक उसके नवंबर के बाद से अपरेल तक भारेस सरकार ने इन कंपनियों में इन्वेस्टमेंट नहीं किया अपरेल में जाके हमने उसमें पैसा लगाया अमेरिका की सरकार ने अपने देश के लोगों के लिए वैक्सीन बनने से पहले मार्च 2020 में वहां पे इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया था जिस वक्त वहां की सरकार पहली कोरोना की वेव से लड़ रही थी उस वक्त वहां उन्होंने वैक्सीन में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया था भारतव सोगें, और भारत सरकार अब भी सो रहे हैं वेक्सीन को लेके, अभी भी वेक्सीन के बारे में बात करो, तो कभी भारते जिम्ता पार्टी कुछ उचाटब रञँ जवाब देने के लिए हैं, कभी वो जेस्टिफिकेंशन देना कि हमने व बेज़ दिए अपने बच प्रिता को समझिए ऐसा ना हो कि जब आप वैक्सीन लेके आएं तब तक समय निकल चुका हो और जिन लोगों को अभी तक वैक्सीन लगी है उनकी एंटीबोडी भी खत्म हो जाए उनको भी दोबरा वैक्सीन लगाने का रंबार आ जाए एक बड़े युद्धिस्तर पर एक गंभीर जिम्मेदार सरकार की तरह से पूरे अंतराष्टी ये बाजार में खड़े होई हैं मॉडर्ना जॉंसन इन जॉंसन और ये आपकी फाइजर ये वैक्सीन अवलेबिल हैं मार्केट में दुनिया की बहुत सारी सरकार हैं उनको खरीद रही हैं खरीद चुकी हैं मॉडर्ना और फाइजर दोनों कह चुकी हैं कि हम केंद सरकार से बात कर रहे हैं हम राज्यों के साथ में डील नहीं करेंगा और ये बात दिल्ली की नहीं है पूरे देश की राज्य सरकारों की बात है